एससी एस्टि बस्तियों में भी जाना चीह, नह watching José磊 स्टि की स्टियों में वह जाते हैं, पहले शद्र्य थे इन्होंने धर्म को बचाने के लिए चमडे का उप्यों कर लिया, धर्म को बचाने के लिए मांस ले आए, धर्म को बचाने के लिए उन्होंने मुसलिम बेगमों का मल उठा लिया, इसलिए उनको बंगी बोलते हैं, बंगी सब्द क्या है, यह धर्म बंग किया गया उनका, यह सब मुसलमानों के काड़ उगा, य तलवार लेकर के आएगा शेड़ जी बहुत मजे कर लिए निगलो बार हमारा घर है वो काला पाहड का उदान याद कर लो आज साम में यही हुआ था यह जितनी बिमारिया है यह गुंगट पर था अपने आ तो कम है गंगा नगर में यह गुंगट पर था क्यों आई राम ने शीता ने आपने फुटू देखा होगा शिव पारवती का रामायन महाभारत भी देखी किसी महिला ने गुंगट नहीं निकालती ही गुंगट मुसल अरे विवा दिन की जगह रात में होगे दक्षिन भारत में तो दिन में होते हैं क्योंकि उधर मुगल गये नहीं हमारी दादी पर दादी सब अंपड क्यों हो गई इसलिए अंपड हो गई क्योंकि बच्चिया ए-skool जाती थी मुसलमान उठा के ले जाते थे तो आमने का आप यह इस्कूल जाना नहीं यह सब मारे दादी पर दादी अंपड हो गई तो हमारे यह तो कंड़ गी गार गी कितने विद्वान सीता कितनी विद्वान थी द्रोपदी ने जो सवाल किये उस सवालों का उत्तर भीस में भी नहीं दे पाया पट्टी लिखी थी तब किये ना यह बाल वी बाहा बच्ची को जल्दी साधी कर लो साधी सुधा बच्ची को मुस्लमान कम ले जाते थे बाल वी बाहा इनके करना आगे चमडे का उपयोग मांस का उपयोग यह गर में लेटरिन जाते नहीं थे बाहर ही जाते थे अडपा मों जोदरम कोई लेटरिन नह के लिगे लिगें कियोंकि मेलाओं को उठाके लिजाते थे किल्ए से बाहर जाएगी तो घर बाग जायी इसलिए किल्ले में जाओ अब अद्बू आगी तो क्या करें। इन को का मुसल्मान नहीं बरनत, जो मुसल्मान नहीं बनेंगे। तो यह सब धर्भी होता हम बूल गए, सूवर भी अपनी रक्सा के लिए पाला, सूवर रहेगा, मुसल्मान घर पे नहीं आएगा, सूवर का तिलक लगाएगी लड़की, उसको कोई मुसल्मान आद नहीं लगाएगा, तो अपनी रक्सा के लिए सूवर आ गया, आज जो सूवर पालते हैं दर्म में नहीं जाओंगा जिसकी जड़े विद्य से जड़ी हुई है इसलिए बोध बने, कोई फ्रक नहीं पढ़ा बोध बने, तो वोई अंबेड कर जी रहे उनके पिताजी का नाम राम जी अंबेड कर रहा उनके गुरु का नाम महादेव अंबेड कर कोई फर्क नहीं पड़ा, तो बो तो हमारे आउतार जैसे सिख परंपरा है जैसे जैन परंपरा है जैसे बोध परंपरा है, लेकिन ऐसब कौन हम सब जाकर के मूल तो उस इंदू तो तत्त से जाकर के ही तो जुड़ते हैं, तो छुआ छूत खतम होनी चाहिए, इसलिए विश्व इंदू परिश्द का मंतर है, इंदवह सोदरा सरवे, ना इंदू पतितो पवित सभी इंदू सगे माँ जाए भाई है, कोई इंदू नीच या पतित नहीं है, मम दिक्सा, इंदू रक्सा मम मंतर समानता, मेरी दिक्सा इंदू की रक्सा करना, और समानता लाना मेरा मंतर है, ये विश्व इंदू परिश्द का उद्गोस है, आप सब लोग, भगवान स्री कृष्ण से, और विश्व इंदू परिश्द जिस पवित्र मंतर को लेकर के इस संगत्षन के काम में लगा हुआ है उस काम में जुटिये देखिए दुनिया में दो काम होतें एक होता है important काम और एक होता है emergency काम गर में विवा है साधी होनी चाहिए लेकिन उस में मां को है heart attack आगया आप क्या करोगे साधी करोगे मां का इलाज करा होगे बोलो इलाज कराएंगे न तो ध्यान रखना यदि हम नहीं रहे तो जैसे जम्मू कस्मीर से हिंदू बाग गया जैसे एराक से हिंदू को बगा दिया जैसे अफगानिस्तान से हिंदू को बगा दिया पाकिस्तान से बगा दिया नेपाल से भगा दिया, भूटान से भगा दिया, तिबबत से भगा दिया, उधर म्यामार से भगा दिया, स्रिलंका से भगा दिया, बाली, जावा, सुमात्रा, इंडोनेसिया, मलेसिया, जावा, ये सब हमारे थे, लेकिन सब के सब चले गए दया रखना, हमारे गुरु नान राम के पुत्र लव ने बसाया लाहोर गया हमारे आचसे बरत का पुतर था तक्स सिला को आथ-तक सिला हमारे आथ में घया भगवान राव बाबा रामदेव जी की ससुराल अमर कोट बदलकर के उसको मर कोट बना दिया अमारी इंगलाज माता का मंदिर चला गया, सिंदू नदी चली गई, तक्सिला का विश्व विद्याले चला गया, कटास राज चला गया, जहां यक्ष और युदिष्टर के समवाद हुए थे, डाकेश्वरी देवी चली गई, हमारे पसुपति नाथ का मंदिर चला गया, क्यों? देश के टोकड़े होंगे, हमको सब को अधी समाज को बचाना है, धरम को बचाना है, आने वाली अपनी उलादों की रक्षा करनी है, हम तो चले जाएंगे, लेकिन चौथी पांचवी पीडी सब रोईगी देखना हमको, कि तुम लोगों ने सब पता था, तुम केवल मैं और मेरा परिवार पैसे के चक्कर में लगे रहे, देश समाज धरम के काम में नहीं लगे, तो ये सब काम इंपोर्टेंट है, लेकिन अमर्जेंसी काम एक ही है, वो है हिंदू समाज को संगठित करना, देश के लिए काम करना.